Absolute blood bath. नमस्कार दोस्तों, वीडियो में आपका स्वागत है। मैं जानता हूं कि बहुत सारे लोग, almost everybody in crypto market, कल रात को और आज अर्ली मॉर्निंग जो हुआ उससे ध्वस्त हैं। मैं कोशिश करूंगा आपको उन कारकों के से अवगत कराने के लिए जिनके कारण ये लिक्विडेशन इवेंट और गहरा जा सकता है। मैं आपको दावे से कह सकता हूं कि जो लोग मुझे फॉलो करते हैं, जो लोग 50-30-15-5 रूल में विश्वास करते हैं, जो 50% बिटकोईन, 30% सोलाना और एथेरेम, स्पॉट 15% शिट कॉइन्स और 5% ट्रेड करते हैं, वो इतने दुखी नहीं होंगे। जी हाँ, मेरा ट्रेडिंग पोर्टफोलियो ऑफ 5% काफ़ी ध्वस्त हुआ है। लकीली मैंने उसे लिक्विडेट नहीं होने दिया और वो इसी कारण से सक्सेसफुल हो पाया क्योंकि हमारे पास मार्जिन था। पर फिर भी दोस्तों, ये थोड़ी वीडियो लंबी रहेगी, 15-20 मिनट की हो सकता है, और वीडियो के बिल्कुल मध्य में मैं एक ऐसे वक्तव्य को आपको बताऊंगा जो मेरे विचार से मैंने वीडियो बनाने से पहले नेट पे सर्च किया, कोई भी नहीं बता रहा है, जिसके कारण आज रात को 7 बजे मार्केट ध्वस्त हो सकती है। अंत तक वीडियो देखिएगा, एटलीस्ट 8-10 मिनट तक तो वीडियो जरूर देखिएगा ताकि आपको वो लेवल, वो चीज़ पता चल सके जो ये मार्केट को कॉज कर रही है। And it is not war, it is not recession, it is something else. तो स्वागत है आपका, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आप इस चैनल से कुछ सीखते हो। नेचुरल सी बात है, मेरी आपसे कंडोलेसेंस है कि आप आज शायद थोड़े नुकसान में दिखाई दे रहे होंगे, खासकर ऑल्ट कॉइन्स के यूजर्स, जो कि बिटकोईन पिछले एक हफ्ते में 70,000 से गिरकर $50,000 यानी कि करीब 30% गिरा है। लॉट ऑफ ऑल्ट कॉइन्स जिनको मैं देख रहा हूँ जो कि 90% डाउन है एक हफ्ते में। Very bad guys. फिलहाल मेरा ऑरेंज बॉक्स कोशिश कर रहा है <coughs> लेवल्स को बचाने के लिए। अब आप देखिए, जो 25 बेसिस पॉइंट का इंटरेस्ट रेट हाइक है जापान का, यहां से मैं शुरुआत करूंगा कैस्केडिंग लिक्विडेशन की। 25 बेसिस पॉइंट्स का रेट इंक्रीज किया जापान ने। This is what is causing the main havoc. ये सबसे ज्यादा बड़ा कारण है इस पूरी तबाही का। और क्योंकि भारतीय लोगों को तो ये चीज समझ नहीं आती, तो मैं आपको बहुत विस्तार से समझाऊंगा कि तबाही कहां तक जा सकती है। हो क्या रहा है कि जापान जो आज तक कई दशकों से 0% इंटरेस्ट रेट पर था, उसने कहा है कि मैं आज से अपना इंटरेस्ट रेट बढ़ाना शुरू करूंगा, और अभी किया है मैंने 25 बेसिस पॉइंट सिर्फ। वो हो सकता है कल को 1% हो जाए, 2% हो जाए, 3% हो जाए। तो आप कहेंगे उससे स्टॉक मार्केट के क्रैश का क्या वास्ता है, उसका क्रिप्टो मार्केट से क्या वास्ता है, और ये सब कुछ अभी क्यों शुरू हुआ? Why has Japan started hiking rate? जब पूरी दुनिया रेट कट की तरफ सोच रही है तो क्यों जापान रेट हाइक कर रहा है? I will come to that in the middle of the video. Video के बीचों बीच हम इस बात पे खुलासा करेंगे। बट अगर आपको ज्यादा पूरी वीडियो नहीं देखनी है, आप सिर्फ सपोर्ट लेवल्स के लिए आए हैं कि बिटकोईन कहां तक नीचे जाएगा, <clears throat> तो मैं पहले भी शेयर कर चुका हूं हमारे पेट्रियन चैनल पर, जहां पर मैं लगातार लाइव कमेंट्री कर रहा हूं अपने मेंबर्स के लिए कि naturally on a candle closing basis, 4 hourly candle closing basis, orange box हमें एक बहुत अच्छी सपोर्ट दे रहा है। अब देखिए, विक नीचे गई, 49,000 तक ऑलमोस्ट चली गई थी, उसके बावजूद भी 4 आवरली कैंडल क्लोजर जो कि आती है रात सुबह 9:30 बजे, दोपहर को 1:30 बजे, शाम 5:30 बजे, फिर उसके बाद 9:30 बजे रात को और रात को 1:30 बजे, वो 4 आवरली कैंडल क्लोज मुझे लगता है कि हम ऑरेंज बॉक्स के अंदर ही रहेंगे। That is a good sign कि हम 50,450 के नीचे कैंडल क्लोज नहीं करेंगे। बट क्या एक और डाउन वीक हमें 49,000 या उसके नीचे लेके जा सकती है? मैं आपको सबसे पहले अवगत कराना चाहूंगा स्टॉक मार्केट की ओपनिंग से, राइट। मैग्निफिकेंट 7 जो कि दुनिया के सात बड़े सबसे स्टॉक्स हैं, उन्होंने $500 बिलियन यानी कि ऑल्ट कॉइन्स की पूरी मार्केट कैप के बराबर का एक दिन में लॉस खा लिया। एप्पल 7% गिरा है, मैं ऑलरेडी बता चुका हूं। एनवीडिया बिटकॉइन से ज्यादा क्रैश किया है पिछले कुछ दिनों में। कल मैंने हमारी यूट्यूब लाइव जो मैंने किया था, लाइव सीधा प्रसारण 1.5 घंटे की लाइव कास्ट हमने क्रिप्टो मिलियनेयर रोहित शर्मा पर की थी। उसमें मैंने आपको बताया था कि बर्कशायर हैथवे यानी कि वॉरेन बफेट की कंपनी ने अपने आधे, वो सबसे बड़ा निवेशक है एप्पल में, अपने आधे एप्पल स्टॉक्स बेच दिए। साउथ कोरिया ने हम अपनी स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर से आज सुबह ट्रेडिंग बंद कर दी, सेल ऑर्डर्स नहीं लगा सकते। मैं आपको बता दूं, डेमोक्रेटिकली कोई भी एक्सचेंज सिर्फ एक तरह के ऑर्डर नहीं बंद कर सकती है। यहां पर रॉबिन हुड ने सुबह ट्रेडिंग बंद की। और मैं आपको याद दिला दूं कि आखिरी बार ऐसा इवेंट तब हुआ था जब दुनिया भर की कई एक्सचेंजेस ने, स्टॉक एक्सचेंजेस ने ट्रेडिंग बंद की थी, वो इस लेवल पर था। और आप जानते हैं इस दिन क्या हुआ था। अगर आपको पता है तो कमेंट करके बताओ, वैसे मैं आपको बता ही देता हूं। ये था कोविड क्रैश। कोविड क्रैश के समय आखिरी बार स्टॉक एक्सचेंजेस ने, रॉबिन हुड ने ट्रेडिंग बंद की थी। बल्कि साउथ कोरियन स्टॉक एक्सचेंज ने तो कहा है कि हम सिर्फ सेल ऑर्डर्स बंद करेंगे। आप सोच सकते हैं कि मार्केट किस लेवल के पैनिक से जूझ रही है इस समय, और वो पैनिक शुरू हुआ। अगर मुझे एक कारण देना हो, वैसे तो आप कई कारण दे सकते हैं, बट जापान के येन का स्ट्रांग होना, और आप, मुझे पता है अगर आपको नॉलेज नहीं है तो आप सोचेंगे क्या बकवास कर रहा है। You have to watch the complete video and I will explain fifth grader के स्टाइल में, 5वीं क्लास के पढ़ते हुए के हिसाब से मैं आपको बताऊंगा कि क्यों जापान येन का स्ट्रांग होना बहुत ज्यादा बड़ा खतरा है ग्लोबल इकोनॉमी के लिए, रिसेशन से भी ज्यादा बड़ा खतरा है। <coughs> अधिकतर लोगों को समझ नहीं आता, आपको शायद एक हफ्ते बाद समझ में आएगा, आज समझ लेंगे तो ज्यादा सही रहेगा। On a positive side, before we talk about too much negatives, yes, अब जो है शायद एक दिन के अंदर अंदर, 24 घंटे के अंदर अंदर फेड को ये रियलाइज हो गया है कि उन्होंने कितनी बड़ी गलती करी है 31 जुलाई को रेट कट ना करके। 31 जुलाई को फेड रेट कट कर देता तो जापान जो है वो रेट हाइक नहीं करता। That's how the starting, मैं भी भूमिका बांध रहा हूं सिर्फ। जुलाई 31 को फेड का रेट ना कट करना दुनिया भर में उनके पास एक आखिरी चांस था। इसीलिए मैं कई महीनों से चिल्ला रहा हूं कि रेट कट करना पड़ेगा, आप समझ नहीं रहे हैं, आपके हाथ से जो वक्त निकलता जा रहा है। एक तरह से वेंजेंस मोड में, रिवेंज मोड में जापान ने रेट हाइक किया। I will come back to that. हमारा पूरा स्ट्रक्चर मार्केट का ब्रेक हो चुका है। मार्केट जो बिटकॉइन ने लोअर हाइज की श्रृंखला बनाई थी, लोअर लोज की श्रृंखला बनाई थी, वो एक अलग ही लेवल पे ध्वस्त हो चुकी है। डेली टाइम फ्रेम पर, लॉन्ग टर्म टाइम फ्रेम पर पूरी मार्केट का स्ट्रक्चर बिगड़ चुका है। और ऐसे टाइम पे जब प्राइस डिस्कवरी में हम जाते हैं तो काफी ज्यादा खतरा रहता है। लुक एट स्टॉक मार्केट, कल मैंने बात की थी स्टॉक मार्केट का फ्यूचर्स खुला है और मैंने बात की थी कि उम्मीद करेंगे 5334 का हमारा सपोर्ट लेवल बरकरार रहेगा। फ्यूचर्स खुले, पॉजिटिव खुले, आप देख सकते हैं ग्रीन कैंडल दिखी थी फ्यूचर्स में, और उसके बाद फ्यूचर्स धराशाही होते हुए दिखाई दे रहे हैं। अब यहाँ पर ये यहाँ पर मेन भूमिका मैं मानता हूं कि यूएस डॉलर का जापानीज येन का कंपैरिजन अगर आप देखेंगे, डॉलर की तबाही हुई है जापानीज येन के मुकाबले। क्यों जापानीज येन इतना तेजी से उठा है, क्यों डॉलर जापानीज येन के मुकाबले में इतना बुरी तरह गिरा है? जापान के 25 बेसिस पॉइंट हाई करने का क्या प्रभाव है? क्यों जापान की स्टॉक मार्केट आज तक के उसके 200 साल के इतिहास में सबसे बड़ा लॉस 2 दिनों तक लगातार दर्ज की है? क्यों? Can you imagine this is greater than 1930 का ग्लोबल डिप्रेशन, 2007-8 का सब प्राइम क्राइसिस। Why? Because आज तक बहुत लंबे समय से, डेकेड से 0% इंटरेस्ट रेट चला करता था जापान के अंदर, और जापान की सरकार ने अमेरिका से बदला लेते हुए कहा कि तुम तो रेट कट नहीं करोगे, मैं रेट हाइक करके जो जापान के बाहर पैसा जाता है, जापान के लोग क्या करते हैं, Japanese are the biggest buyers of stocks in US. Japan के लोग सबसे ज्यादा अमेरिका में स्टॉक खरीदते हैं। <coughs> और अब क्योंकि रेट हाइक की इंक्रीज शुरू हुई है, जापान ने एक इशारा कर दिया है कि बाकी दुनिया करेगी कट, हम बढ़ाएंगे रेट। तो यानी कि मेरे पास पैसा रखना, जापान के पास पैसा रखना अब ट्रेडर्स के लिए ज्यादा फायदेमंद होगा। आज से इस बात की, इस युग की शुरुआत हो चुकी है। अब इससे क्या हो रहा है कि और ज्यादा जापान रेट हाइक करेगा, 25, 50, 1% तक जाएगा वो। इस चक्कर में जो जापानीज इन्वेस्टर्स जिन्होंने अमेरिका में पैसा लगाया हुआ है या अमेरिकी इन्वेस्टर्स जिन्होंने अमेरिका में पैसा लगाया हुआ है, वो पैनिक सेल कर रहे हैं कि भैया जापान तुम रुक जाओ, जापान बहुत बड़ी इकोनॉमी है, I think third largest economy in the world, and Japan का रेट हाइक करना जब पूरी दुनिया रेट कट करने में चली हुई है, making money more difficult to get overseas. और उसी कारण से आप देख सकते हैं कि जापानीज येन डॉलर बहुत गिरा है, जापानीज येन स्ट्रांग हुआ है, जापान की स्टॉक मार्केट धराशायी हुई है। I know it is a little complicated topic guys, but मैं पूरी कोशिश कर रहा हूं कि सरल भाव में आपको समझाने की। और अब जो है ना, मैं आपको जो लगातार लोग पूछ रहे हैं कि अब बिटकोईन कितना नीचे जाएगा, we were keeping a close eye on stock market opening futures जो कल रात को 7 बजे खुला, बट अब जो है ना, और क्योंकि स्टॉक मार्केट का फ्यूचर्स 2% नेगेटिव खुला है, तो थर्सडे को 2% डाउन, S&P 500 Friday को 2% डाउन ऑलमोस्ट, और अब सोमवार की सुबह से जस्ट पहले 2% और डाउन दिखाता है कि लगातार 6% डाउन जाना 3 दिनों में बहुत ज्यादा डोमिनोज इफेक्ट क्रिएट करता है। <coughs> तो सभी निगाहें इस समय 7 PM इन यूएस स्टॉक मार्केट होंगी कि क्या US stock market price in कर चुका है बाकी सारी चीजें, या उसको और भी खतरा यहां से दिखाई दे पड़ रहा है। That is the main thing that you have to keep in mind. Natural सी बात है, एक ये कारण तो सबसे बड़ा है, इसके अलावा और पहले के नोन डेविल्स भी मार्केट में थे, जानने पहचानने वाले खतरे भी हमें पता थे, जिसके बारे में अक्सर बात हो रही है। मैंने आपको हर बार कहा है कि जो, और मैं 4-5 दिन से कह रहा हूँ कि मिडिल ईस्ट की वॉर जो है वो पुरानी खबर हो चुकी है। I know कि बड़ा खतरा है, बट मार्केट उसको कहीं ना कहीं प्राइस इन कर चुका होता है। इसलिए आप देखिए जो अननोन अननोन होता है ना, जो पहली बार खतरा आता है, मार्केट उससे डरती है। अननोन अननोन की बात करें जैसे कि रिसेशन और जापानीज येन, वैसा ही बड़ा खतरा जंप ट्रेडिंग की तरफ से आ रहा है। अब यहां पर एक बहुत बड़े, पहले मैं एडम कोचर के बारे में बात करूंगा, उसके बाद मैं एक बड़े ट्रेडर के बारे में बात करूंगा। एडम कोचर का कहना है कि जंप जो है ना क्रिप्टो, वो लिक्विडेशन की तरफ जा रहा है, राइट। तो उससे they will be selling a lot of their crypto currencies. Jump crypto के पास बहुत सारे बिटकोईन हैं, बहुत सारे एथेरेम है, बहुत सारे सोलाना है, और वो बहुत सारे, I think they are one of the most biggest market makers जो बैक एंड प्रोवाइड करते हैं। यहाँ पर ये बड़ा ट्रेडर है आर्थर हेस, आपने सुना होगा, ये एक एक्सचेंज ओन करते हैं, बहुत बड़े बिलियनर हैं। My TradFi friends are telling me कि कुछ बड़ा होने वाला है, राइट। एक बड़ा बिग शॉट जो है अपने सारे बिटकोईन डंप करने वाला है। That is a big thing for Arthur Hayes to say, जो वो हमेशा बहुत पॉजिटिव रहता है, वो बिटकोईन को $1 मिलियन की तरफ जाता हुआ देखता है। स्टॉक मार्केट के बारे में बात कर चुके हैं, एक ही सेशन में आपने पूरी क्रिप्टो मार्केट कैप उसने निकाल दी। माउंट गॉक्स की पेमेंट का खैर काम हो चुका है। मैं एक ट्वीट पढ़ रहा हूँ कि और 6-7 कारण क्या है। ट्रंप की जो रेटिंग है, प्रेसिडेंट बनने की प्रोबेबिलिटी है 70% थी जब बाइडन के साथ वो कंपीट कर रहे थे, 2 हफ्ते के अंदर गिरकर 53% होगी। Not a good news. People, लोग चाहते हैं कि ट्रंप वापस आए। यूएस की इकोनॉमी के नंबर, अनएम्प्लॉयमेंट रेट ध्वस्त हो चुका है, सिविल वॉर यूके के अंदर स्टार्ट हो रही है, राइट। येन के बारे में आप सुन ही चुके हैं, 10 ईयर्स ट्रेजरी बिल्स की। तो मल्टीपल कारण है मार्केट के पास इस समय नेगेटिव होने के। एंड नेचुरल सी बात है, इतने बड़े विध्वंसक एक्शन जो हुआ है मार्केट का, उसके लिए हमें मल्टीपल कारण चाहिए। मैं बात करूंगा मेरी ट्रेडिंग स्ट्रेटजी की। आप जानते हैं मैं कोई संत नहीं हूं, मैं कोई यहाँ पर भगवान नहीं हूं कि मेरे पास लिक्विडेट ना होने की कोई छड़ी है, बट मैं हमेशा से तरीके बताता हूं कि मैं क्यों अक्सर लिक्विडेट नहीं होता हूं। पहला कारण, before I talk about even my trade, is 50 30 15 5। आप ये जो अपनी आंखों के सामने जो मेरे ट्रेड देख रहे हैं, ये केवल 5% और अप टू 5% कहेंगे, क्योंकि यहाँ पर आप मेरे सारे ट्रेड नहीं देखते हैं। मैं रोज अपने सारे ट्रेड यहाँ नहीं दिखाता हूँ। मेरे बहुत सारे ट्रेड्स में आपको क्रिप्टो मिलियन रोहित शर्मा पे जो ऑल्ट कोईन संबंधित है, थोड़े रिस्कियर ट्रेड्स हैं, राइट, ये यहाँ पर बॉट ट्रेडिंग दिखाता हूँ, और जो मेरे सोलाना वगैरह की ट्रेड है वो वहां पर मैं आपको पेट्रियन पर दिखाता हूँ। बट these trades सब मिलाकर 5% ऑफ my portfolio नहीं है। आप ये आज से नहीं, मुझसे कई सालों से सुनते आ रहे हैं। तो अगर ये लिक्विडेट हो भी जाते तो भी आप समझते कि मुझे 5% का नुकसान है। तो पहला लेसन ये है, आज से अगर आप शुरुआत कर रहे हैं फिर से, तो आज आपके पास अगर कुछ पैसा है भी तो भी कोशिश करो कि बिटकोईन को स्पॉट में लो। फिर हम कैसे लिक्विडेट होने से बचें। अब आप देखेंगे यहाँ पर आपको एक ट्रेड दिख रहा है जो 143% लॉस पे है। ये कैसे हो सकता है भाई, 100% मतलब लिक्विडेट हो जाते हैं। तो I always say, अगर आपका कोई ट्रेड ओपन है, जो कि यहाँ पे $45,000 का ट्रेड ओपन है, जिसका लिक्विडेशन प्राइस करीब करीब $57,000 पे था। और मैं ऐसे ही काम करता हूँ, अपनी नींद खराब किए बिना। जैसे ही प्राइस $60,000 के नीचे आया, 58,000 के आसपास आया, मैंने इसमें मार्जिन ऐड कर दिया और बहुत सारा मार्जिन ऐड कर दिया। ऑलमोस्ट मैंने इसमें $50,000 और ऐड कर दिए, and that requires a planning. <coughs> और इसलिए इवन दो ये ट्रेड 150% डाउन है ऑलमोस्ट, मैं लिक्विडेट नहीं हुआ। और अच्छी बात क्या है, जब मैं इसको एवरेज करता हूं, this is what I keep talking about. Unfortunately मेरा लिक्विडेशन इवेंट आने वाला था तो मैं इसको केवल 57,000 के आसपास ही एवरेज कर पाया। अगर मैं इसे इस समय एवरेज करता हूं, होप कि मेरा, मान लीजिए कि मेरा लिक्विडेशन प्राइस आपकी तरह $48,000 पे होता है और उसको 50,000 पे आप एवरेज करते हैं, तो यहाँ से अगर प्राइस बाउंस बैक करता है, और पेट्रियन पे बहुत सारे लोगों ने ऐसा ही किया है, हमने 50,000 के आसपास अलार्म लगा रखा था, हमने अपना ट्रेड्स को एवरेज किया, और अब जब चूंकि प्राइस ने इमीडिएटली बाउंस बैक किया, जब एक स्तर पर आप हिट करते हैं, पेट्रियन पर कल रात से लगातार मैं लाइव बता रहा हूँ कि 50 वीक्स मूविंग एवरेज $50,000 पे था, वहां पर हम टेस्ट करने जाएंगे। गुरुत्वाकर्षण ऐसे ही काम करता है, gravity works like this. Gravity ने 50 वीक्स मूविंग एवरेज यानी कि $50,000 को टेस्ट किया, उसके हल्का सा नीचे 49,000 तक लोगों के लिक्विडेशंस को चेज किया, और वहां पर जो हमने बाइंग ऑर्डर लगा रखे थे इन्हीं ट्रेड्स को एवरेज करने के लिए, उन्होंने इस समय हमें ऑलरेडी $2,500 वापसी करते हुए ठीक ठाक सा एक मनोवैज्ञानिक सुकून दे दिया कि हमने एग्जैक्ट लेवल पे चेज किया। और गाइस ये चीज़ें आपको, अब आप मुझे ज़रूर दोष देंगे कि अब बोलने का क्या फ़ायदा। अगर आप पेट्रियन पर हैं और मुझे लाइव सुन रहे हैं, कल हम 10:30 बजे से लेकर 12:05 तक लाइव थे, वीडियो लाइव में कैमरा खोल के आपके प्रश्नों के उत्तर दे रहा था। और उसके बाद दूसरी चीज़, पेट्रियन पर मैं सुबह उठते ही, इवन दो मेरी तबीयत कुछ थोड़ी हल्की सी खराब थी, उसके बाद भी मैं पेट्रियन पर लगातार लोगों के प्रश्नों के उत्तर दे रहा था। तो I think मैं हमेशा कहा करता हूं कि अगर आप इस ब्लड गेम में हैं, इस खून भरी युद्ध के अंदर हैं, तो आप सतर्क रहें और जितना हो सके अवेलेबल रहें, राइट। अगेन, किसी व्यक्ति को खुद को ही दोष देना चाहिए अगर वो लिक्विडेट हुआ है। मुझे बहुत सारे स्क्रीनशॉट आए हैं इस चैनल के, कुछ लोगों ने ईमेल भी करी क्योंकि मेरी ईमेल आईडी भी यहाँ पर पब्लिक है, तो मुझे पता है बहुत सारे लोग लिक्विडेट हुए हैं, and I address that part also. इसलिए मैं ज़्यादा आज ज्ञानी नहीं बनना चाहता हूँ, but I am just telling you, हर दिन एक नई शुरुआत है। अगर आपके पास आज $100 भी हैं, कोशिश करो 50 30 15 5 रूल के अनुसार $50 के बिटकोईन स्पॉट में खरीदो और ट्रेड के लिए केवल 5% रखो। I know आपका आंसर ये होगा कि मेरा तो टोटल पोर्टफोलियो ही 10,000 रुपये का है, 5% में आता क्या है? That is the whole point. 5% अगर आपको गेन देगा तो कोशिश करो उस 5% को आप 50% लेके जाओ, नहीं होता तो that's it guys. जितना बड़ा पोर्टफोलियो उतना बड़ा रिटर्न, जितना छोटा पोर्टफोलियो उतना छोटा रिटर्न। बट रिस्क, मैं हमेशा क्या कहता हूं इस चैनल पर, capital preservation is more important than making money. पैसा बचाना पैसा बनाने से ज्यादा इंपॉर्टेंट है गाइस। मेरी जबान थक गई है ये बोलते बोलते, बट I hope आप समझे होंगे। And <coughs> I am sure at the same time ऐसी बात नहीं कि सब कुछ नेगेटिव है। A lot of people, you go to Patreon and आप कमेंट्स पढ़ेंगे, बहुत सारे लोग इसीलिए बचे हैं क्योंकि वो इस स्ट्रैटेजी का हिस्सा है। मैं खुद को ही क्यों ज़्यादा बड़प्पन दूं, मेरा खुद का ट्रेड इस समय 45,000 सॉरी 145% या $65,000 के लॉस पर है। It's a significant loss guys, and I am not saying कि मैं बच गया हूँ। अगर प्राइस यहाँ पर मेरा लिक्विडेशन प्राइस इस समय शायद $39,000 के आसपास है या उसके थोड़ा सा नीचे है, तो अगर यहाँ पर मैं प्राइस 39,000 तक चला जाता तो मैं भी लिक्विडेट होऊंगा, या मैं कहूँगा कि मैं 42,000 पर आके वापस उसमें और बैलेंस डालूंगा। But that's how my strategy is, you have to have cash. और अक्सर ज़्यादा नुकसान उन लोगों का हुआ है जो ऑल्ट कॉइन्स में है। सिर्फ एक हफ्ते के अंदर अंदर अधिकतर ऑल्ट कॉइन्स, अगर आप यहाँ मिनिमम ढूंढने जाएं तो कोई भी 30% से कम नहीं गिरा है। बहुत सारे 50% गिरे हैं मीम कॉइन्स, इवन सोलाना 37% गिरा है। बट क्या कहें, जब बिटकोईन 25% गिरेगा तो चीज़ें 100% डाउन होनी चाहिए मेरे ख्याल से, और बहुत सारी चीज़ें हुई भी हैं। I think that is a massive reminder बहुत सारे लोगों के लिए। और वैसे गाइस देखिए, not everything is negative. मैं यहाँ पर आपके लिए हूँ एटलीस्ट कुछ लोगों की मदद करने के लिए, कुछ लोगों को $50 देने के लिए। बल्कि पेट्रियन पर मैं कल जब लाइव था तो मैंने 3-4 लोगों को 1-on-1 call के अंदर मैंने सोलाना भी ट्रांसफ़र किया, ताकि जो मैं चीज़ बोलता हूँ कि मैं डिसेंट्रलाइज एक्सचेंजेस पर ट्रेड करता हूँ, उसके लिए सोलाना की फीस चाहिए होती है, I give people so that they can also start. Problem क्या है यहाँ पर, सेंट्रलाइज एक्सचेंजेस पे कहीं कहीं जगह प्राइस 47,000 तक भी चला गया। क्या बकवास है ये? डिसेंट्रलाइज एक्सचेंजेस, क्योंकि उनको अपने लिक्विडेशन लेवल्स पता है, बट डिसेंट्रलाइज एक्सचेंजेस पर प्राइस समानांतर तौर पर नीचे जाता है। एनीवेज, अगर आप ये चीज़ें दोबारा से शुरू करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखे हैं। I know एक दिन ऑफ ले लीजिए। अगर आपके पास इन्वेस्ट करने के लिए तो you should be active. मेरे पास बहुत सारा पैसा आज इन्वेस्ट करने के लिए, तो मैं बहुत एक्साइटेड हूँ। आज शाम को मैं बहुत लोगों को मैसेज कर रहा हूँ आगे जा जाके, मयूर भी मेरी हेल्प कर रहा है कि 7 बजे जागते रहना भाई। 7 बजे आज शाम को यूएस की मार्केट ट्रेड होने के टाइम पे आपको बहुत अच्छे मौके मिलेंगे। हम माइक्रो स्ट्रेटजी खरीदेंगे, हम क्लीन स्पार्क खरीदेंगे, हम क्या क्या नहीं खरीदेंगे। I am just so excited, I just want to transfer lot of money into my IND money in my. Anyways guys, यहीं पे अल्पविराम लेंगे। अगर आप $50 जीतना चाहते हो तो आप अपने विचार कमेंट्स में लिख सकते हैं अपने यूएसडीटी एड्रेस के साथ। और आज का जो सवाल है गिव अवे के लिए वो बहुत सिंपल है। मैंने आपको 50 वीक्स मूविंग एवरेज का एक स्तर बताया जो मेरे विचार से बहुत जरूरी सपोर्ट है, वो टाइप कीजिए और अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद, जय हिंद।